Friends, Lattuaryafashiondesigner में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ कि how to find your bra size. अगर आप ऑनलाइन परचेज करना चाहते हो या ऑफलाइन परचेज करना चाहते हो, बहुत सारी जो हमारी लड़कियां हैं, टीनेजर्स हैं, उनको बहुत दिक्कत रहती है, या लेडीज़ हैं, उनको पता नहीं होता है कि हमें जो परफेक्ट हमारा मेजरमेंट है Bra का वो किस तरह से होता है और हम किस तरह से अपना cup size चूज करें। अगर आप जानना चाहते हो अपने मेजरमेंट के बारे में तो प्लीज वीडियो को बिल्कुल बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा डायग्राम बनाया हुआ, मैं बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको समझाऊंगी कि आपको जो रॉन्ग अगर आप पहनते हो, Bra जो रॉन्ग पहनते हो उससे आपको क्या इफेक्ट पड़ता है, आ, सही जो मेजरमेंट है उससे आपको क्या इफेक्ट। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, जो हमारा जब हम ऑनलाइन लेते हैं, जो कुछ भी अच्छी आप ब्रांडेड जो अंडरगारमेंट्स लेते हो तो उसमें देखिए इस तरह से लिखा होता है, आपके जो मेजरमेंट है उसके साथ बी सी डी इस तरह से लिखा होता है। तो ये इससे हमें पता चलता है अपना cup size, जो हमारा कप का साइज होता है, चाहे आप पैडेड पहन रहे हो या नॉन पैडेड पहन रहे हो, तो उससे आपको जो कप का साइज है उसका पता चलता है, मतलब आपका जो कप का साइज है वो कितना है, तभी आपको जो शेप है वो अच्छे से मिलेगी। इसके लिए सबसे पहले हमें जरूरत होती है मेजरमेंट की। तो मेजरमेंट क्या होता है? मेजरमेंट दो चीजों के हमें लेने होते हैं। कौन सा? एक हो गया देखिए ओवर बस्ट। ओवर बस्ट क्या हो गया? जो हाई पॉइंट है आपका बस्ट का, टिप ऑफ द बस्ट है आपकी, वो हाई पॉइंट हो गया ओवर बस्ट। ये आपकी ओवर बस्ट है। और ये नीचे वाला जो बैंड एरिया है आपका, ये बैंड एरिया है जहां पर आपका बैंड एरिया, ये जो पतले वाला हिस्सा होता है आपका, जहां पर आपकी बैंड आता है, तो ये हो गया हमारा अंडर बस्ट। ये ऊपर वाला टिप ऑफ द बस्ट वो हो गया ओवर बस्ट, और नीचे वाला एरिया हो गया हमारा अंडर बस्ट। सबसे पहले आपको मेजर कर लेना है आपका ओवर बस्ट। ओवर बस्ट आपको मेजर कर लेना है, मतलब टिप ऑफ द बस्ट जो ये वाला एरिया है वो आपको मेजर कर लेना है इंचेस में। अब मान लीजिए यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूं, मान लीजिए आपका जो इंचेस में आ रहा है 34 इंच, ठीक है, यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ ओवर बस्ट, ओवर बस्ट आ रहा है आपका 34। जब आप इसको मेजर कर रहे हो तो आपका ओवर बस्ट आ रहा है 34 इंचेस। अब आपको मेजर करना है अपना अंडर बस्ट या बैंड एरिया। अब बैंड एरिया या अंडर बस्ट आपका कितना आ रहा है, इसमें डिफरेंस होता है, बहुत कम चांसेस ऐसे होते हैं जब आपका बराबर रहता है ये, बट आपका ये वाला एरिया कम होता है और ये वाला एरिया ज्यादा रहता है। तो मान लीजिए अब आपका ये है 32 इंचेस, ठीक है, ये है आपका तो सेम नहीं रहेगा, थोड़ा बहुत डिफरेंस तो होता ही है, बहुत ज्यादा डिफरेंस भी होता है। तो अब अगर किसी का देखिए ओवरबस्ट, ये वाला एरिया किसी का अगर आ रहा है मान लीजिए thirty five point five इसको कर दोगे प्लस प्लस पॉइंट फाइव, ठीक है, प्लस पॉइंट फाइव कर दोगे, प्लस पॉइंट फाइव जब हम इसके अंदर कर देंगे तो ये आ जाएगा थर्टी सिक्स, ठीक है। अगर आपका इसे पॉइंट फाइव में आ रहा है तो आपने उसको प्लस कर देना है, जैसे जितना भी जो नियर बाई आपका नंबर है, जैसे थर्टी सिक्स में मैंने इसको ये कर दिया, प्लस कर दिया, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव आ रहा है तो आपने थर्टी सिक्स कर देना है, अगर थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव आ रहा है तो आपने थर्टी सेवन उसको कर देना है, ठीक है। इस तरह से आपने कर देना है, जैसे पॉइंट फाइव आ रहा है तो आपने इसको थर्टी सेवन में कर देना है, पॉइंट फाइव में जब आपका आ रहा है। और जब आप ये वाला एरिया मेजर करोगे, अब ये वाला एरिया मान ले, मान लो आपका आ रहा है थर्टी वन, ठीक है, थर्टी वन आ रहा है तो उसको आप थर्टी वन नहीं करो रखोगे, आप उसको इवन नंबर में रखोगे, तो प्लस आपने इसमें कर लेना है वन, इस ये हो जाएगा आपका थर्टी टू। अगर आपका थर्टी वन आ रहा है तो आपने क्या करना है, जो अंडर बस्ट है बैंड एरिया है, यहाँ पर मैंने बैंड एरिया भी लिख दिया या अंडर बस्ट, ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे, अंडर बस्ट और बैंड एरिया एक ही बात है। तो अगर आपका देखिए आ रहा है थर्टी वन तो आपने उसमें प्लस वन कर लेना है, थर्टी टू आ गया। अब मान लीजिए आपका आ रहा है ये थर्टी थ्री, थर्टी थ्री आ रहा है, तब भी आपने उसमें प्लस वन कर लेना है, थर्टी फोर इसको कर लेना है। अगर आपका ये देखिए थर्टी फाइव पॉइंट फाइव आ रहा है तो आपने इसको क्या कर लेना है, थर्टी सिक्स में कर लेना है। अब मान लीजिए आपका बैंड एरिया मैं आपको बता रही हूं, अब मान लीजिए आपका बैंड एरिया आ रहा है थर्टी पॉइंट फाइव, अब तब आप क्या करोगे, क्योंकि आपको इसको इवन नंबर में ही रखना है, जो बैंड एरिया है हमारा वो हमारा इवन नंबर में ही रहेगा। तो जो भी नियर बाय है, अगर जैसे पॉइंट फाइव है, थर्टी पॉइंट फाइव है, ठीक है, या थर्टी टू पॉइंट फाइव है, तो आपका किस तरह से रहेगा वो, तो आपने वो नंबर थर्टी ही ले रखना है, थर्टी ही रखना है। अगर थर्टी टू पॉइंट फाइव है तो आपका वो रहेगा थर्टी टू ही, ठीक है। अगर इसमें पॉइंट फाइव है तो उसका कुछ नहीं होता, आप थोड़ा सा उसको कम कर सकते हो। बट अगर इस, इसकी जगह थर्टी थ्री आ रहा है तो फिर आपने थर्टी फोर यहाँ पर रखना है, जो आपका बैंड एरिया है। अब ये तो हो गया, आपने मेजरमेंट लेना सीख लिया कि किस तरह से हम मेजरमेंट लेते हैं और किस तरह से हमने उसको नंबर में रखना है। ओवर बस्ट मैंने आपको बता दिया और अंडर बस्ट मैंने आपको बता दिया या बैंड एरिया। तो ये तो हो गया मेजरमेंट किस तरह से हम लेते हैं। अब हमें निकालना है अपना cup size. ये cup size, इससे बहुत सारा इफेक्ट पड़ता है, वो मैं आपको बताऊंगी क्या फर्क पड़ता है अगर हम रॉन्ग पहन लेते हैं तो। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, किस तरह से हम कप अपना साइज निकालेंगे। तो cup size निकालने के लिए क्या होगा, जो हमारा ओवरबस्ट है, ओवरबस्ट है, ठीक है, ओवरबस्ट माइनस करेंगे हम band area, band area A R A, ये माइनस कर दिया हमने बैंड एरिया। अब ओवर बस्ट है हमारा 34, उसे माइनस करेंगे हम, जो अंडर बस्ट है मान लीजिए हमारा है 32। अब इसे हमने माइनस किया तो हमारे पास आ गया टू, टू, ठीक है। तो अगर आपका जो डिफरेंस टू का आ रहा है तो आपका जो cup size है वो क्या होगा, जो आपका बैंड एरिया है, समझ लीजिए पहले जो आपका बैंड बैंड एरिया है वही आपका Bra का साइज होता है। जो आपका बैंड एरिया है यही आपके Bra का साइज होता है। जैसे आपका अगर बैंड एरिया यहाँ पर देखिए हमारा 32 है तो आपका क्या होगा, जो साइज होगा वो क्या होगा, 32 बी। अगर टू आपके बीच में डिफरेंस आ रहा है तो आपका साइज होगा 32 बी। एक बात को आपने बहुत ध्यान से देखना है, क्योंकि मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी उसमें मैंने गलत बता दिया था आपको, उसके लिए सॉरी। और, और उसी वीडियो की वजह से मैं ये वीडियो बना रही हूँ, मैंने वो वीडियो डिलीट कर दी है जब मैंने बाद में देखा, क्योंकि मैं पहले तो बहुत कुछ बोल चुकी, बाद में जब मैंने उस वीडियो को देखा तो मुझे रियलाइज हुआ कि यार मैंने इसमें तो गलत बोल दिया है, क्योंकि मैं बोल तो सही रही थी बट मैं बोलती बार उसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था, इसीलिए मैं आपके लिए ये वीडियो लेकर के आई हूँ। तो सबसे पहले तो अच्छे से समझ लीजिए कि आपका जो बैंड एरिया है अंडर बस्ट वाला एरिया है जहां पर हमारी बेल्ट रहती है, ठीक है, ये वाला एरिया, तो वही आपका जो Bra का साइज है वो रहता है। अगर आपका 32 है तो आपका 32 ही साइज है, और वो निकालना कैसे है, cup size कैसे, किस तरह से हमें निकालना होता है, ठीक है। Bra का जो साइज होता है वो क्या है, बैंड साइज, बैंड साइज है हमारा 32 और plus cup size, plus cup size हो गया हमारा जो डिफरेंस आप, आपके बीच में आ रहा है बी, ठीक है, 32 बी। अगर मान लीजिए आपका यही साइज, जैसे अब मान लीजिए आपका ओवर बस्ट 35 है और आपका जो अंडर बस्ट है या बैंड एरिया है वो आपका है 32, ठीक है। तो आप जब हम इसको माइनस करेंगे, क्योंकि cup size किस तरह से निकलता है, ये over bust minus under bust करके हम cup size निकालते हैं। तो ये जब हम माइनस करेंगे तो इसके बीच में रह गया डिफरेंस कितना आएगा, थ्री, ठीक है। तो आपका साइज क्या होगा, आपका साइज क्या होगा थर्टी टू, अगर थ्री डिफरेंस आ रहा है तो सी आपका ये होगा थर्टी टू सी। अब मैं आपको बताती हूँ cup size डिफरेंट क्या क्या cup size होते हैं। अब आपने समझ लिया कि किस तरह से हम cup size निकालते हैं, आपको ये मेजरमेंट भी लेना मैंने सिखा दिया आपको। अब मैं यहाँ पर आपको बताती हूँ का जो ओवर बस्ट और अंडर बस्ट में डिफरेंस जीरो है तो आपके कप का साइज क्या रहेगा, डबल ए, ठीक है। बहुत कम ऐसा होता है जब आप या प्रेगनेंसी वगैरह में कुछ ऐसा हो जाता है जब हमारा साइज बिल्कुल बराबर हो जाता है ऊपर नीचे, तो हमारा जो साइज है वो क्या रहेगा आपका जीरो। अगर डिफरेंस है दोनों में, अगर जीरो डिफरेंस है, माइनस करके जब आप कर रहे हो तो जीरो डिफरेंस आ रहा है तो आपका जो साइज है वो डबल ए रहेगा। और अगर आप माइनस करते हो, जैसे बैंड ओवर बस्ट और अंडर बस्ट को आपका जो डिफरेंस है वो वन रह रहा है तो आपका जो cup size ए होगा, ठीक है। दो अगर डिफरेंस है तो बी रहेगा, तीन है तो सी रहेगा, चार है तो डी रहेगा। वैसे ज्यादातर यहाँ तक ही होता है, यहाँ तक भी नहीं होता, ये बहुत कम होता है, ये वाला बहुत कम होता है, ज्यादातर जो डिफरेंस है वो यहाँ तक ही रहता है। उसके बाद भी बहुत ऐसा होता है कि कईयों का जो बस्ट है वो बहुत हाई हो जाता है और कमर बहुत पतली होती है, कुछ इस तरह से भी रहता है, तो उनके लिए भी देखिए यहाँ पर डिफरेंस साइज है। अगर फाइव डिफरेंस आ रहा है तो डबल डी लिखा होगा या फिर ई लिखा होगा, ठीक है। अगर सिक्स डिफरेंस आ रहा है तो ट्रिपल डी लिखा होगा या एफ लिखा होगा, सेवन होगा तो जी लिखा होगा, एच, एट होगा तो एच लिखा होगा, नाइन डिफरेंस होगा तो आई लिखा होगा और टेन डिफरेंस होगा तो जे लिखा होगा और इलेवन होगा तो के लिखा होगा। ये बहुत कम होता है, ये वाला बहुत फाइव तक फिर भी हो जाएगा, बट ये वाला बहुत कम होता है, ठीक है। I hope आपको अब आपको cup size निकालना आ गया होगा कि किस तरह से हम cup size निकाल लेते हैं। डिफरेंस क्या रहता है, जो डिफरेंट cup size है उसमें क्या फर्क रहता है, ठीक है। एक तो यहाँ का फर्क आपको रहेगा, ये यहाँ का फर्क रहेगा, जैसे आपका साइज ए होगा तो ये थोड़ा छोटा होगा, ठीक है, ये वाला एरिया थोड़ा छोटा होगा और आपका जो cup size है वो भी छोटा होगा, थोड़ा यहाँ तक होगा, ठीक है। अगर बी रहेगा तो थोड़ा सा बड़ा हो और हो जाएगा, सी रहेगा थोड़ा सा बड़ा और हो जाएगा, इस तरह से आपका जो cup size है वो बढ़ेगा और ये वाला एरिया भी आपका बढ़ेगा। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको डिफरेंस बताती हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा डिफरेंस बताती हूँ। ये देखिए सेम साइज है, सेम साइज है, बट इसमें कप में आप फर्क देख सकते हो, कप में कितना फर्क है, चाहे आप नॉन पैडेड पहन रहे हो या पैडेड पहन रहे हो, इसमें कितना फर्क है साइज में। तो अब आपका जो ये वाला एरिया है, ये जो कप है आपका, ये बढ़ता जाएगा ऊपर। यहाँ पर देख लीजिए डिफरेंस आपको पता चल जाएगा। अगर ये बी साइज है तो सी में इतना बड़ा हो जाएगा, डी में और बड़ा हो जाएगा, इस तरह से आपका जो साइज है वो फिर बड़ा हो जाएगा। I hope आपको अब डिफरेंस भी पता चल गया होगा और अपने मेजरमेंट के बारे में भी पता चल गया होगा। अगर फिर भी आपको सीखने में कुछ भी दिक्कत आ रही है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा, हेल्पफुल रहा होगा तो प्लीज़ दूसरों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि किसी और को भी पता चल सके कि हमारा जो मेजरमेंट है, सही लेने का तरीका है वो क्या है। सो, कैसा लगा वीडियो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।